नमस्कार दोस्तों, CEC के इस लाइव EduSat लेक्चर में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। मित्रों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि हमने आपके लिए एक विशेष रूप से एक सीरीज शुरू की हुई है और सीरीज़ का नाम है प्रोफिशिएंसी इन Sanskrit लैंग्वेज। इस सीरीज़ के अंतर्गत, इस श्रृंखला के अंतर्गत अभी तक हमने छः लेक्चर्स का आयोजन किया है और मित्रों, हमें ये कहते हुए अपार खुशी हो रही है कि आप निरंतर अपने फीडबैक के ज़रिए, ईमेल्स के ज़रिए या फिर अपने कॉमेंट्स के ज़रिए, पोस्ट के ज़रिए हमें निरंतर इस बात का आभास दिला रहे हैं कि हमारी जो कोशिश है ये सफल हो रही है और आप इस विषय में अपनी रुचि दिखा रहे हैं। इसके लिए हम एक बार दोबारा से आपको आभार प्रकट करना चाहेंगे। मित्रों, जैसा कि आप सब जानते हैं, हमने पिछले सेशंस में संख्या के बारे में बात की थी और ये भी आपसे वादा किया था कि अगले सेशन में हम ज़रूर संख्या पर और बात करेंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे कि किस प्रकार से संख्या का Sanskrit में इस्तेमाल होता है, Sanskrit भाषा में प्रयोग किया जाता है संख्या का। तो मित्रों, आज के सेशन को हम आगे बढ़ाते हैं और साथ ही साथ आपको ये भी बताना चाहते हैं कि आपके जो भी प्रश्न हमें प्राप्त हुए हैं उन प्रश्नों के हल भी हम यहाँ पर आप ही के लिए इस लाइव EduSat लेक्चर के माध्यम से इनका जवाब देने की कोशिश करेंगे और इन जवाबों को देने के लिए और इस लेक्चर को आगे और बढ़ाने के लिए हमारे साथ इस वक्त हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं doctor Pankaj Mishra. Doctor Pankaj Mishra Saint Stephen College के Sanskrit विभाग में बतौर एसोसिएट प्रोफेसर के रूप में कार्यरत हैं। तो आइए तहे दिल से इनका स्वागत करते हैं। संख्या, इसका प्रयोग किस प्रकार से किया जा सकता है Sanskrit भाषा में, इसको जानने की कोशिश करते हैं और साथ ही साथ जो भी आपने प्रश्न पूछे हैं उनका हल देने की, उनका जवाब देने की हम कोशिश करते हैं Dr. Pankaj Mishra के माध्यम से। डॉक्टर मिश्र, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you Geetika ji. मित्रों, सातवीं श्रृंखला में आप लोगों के सामने उपस्थित होने में मुझे बड़ी प्रसन्नता का अनुभव हो रहा है। जैसा कि शुरू में ही परिचय क्रम में गीतिका जी ने कहा कि आज हम संख्या के ऊपर में चर्चा करेंगे, और मैंने भी पिछली श्रृंखला में आप लोगों से कहा था कि संख्या का हम विशद ज्ञान प्राप्त करेंगे। साथ ही हमने यह भी बताने का प्रयास किया था कि हम अव्ययों को भी जानेंगे। अव्ययों की चर्चा आगामी श्रृंखला में करेंगे, लेकिन आज सबसे आवश्यक चीज जो मैं आप लोगों के सामने शेयर करने जा रहा हूं वह यह है कि मेरे लिए जो आपकी प्रतिक्रिया रही है वो प्रेरणादायिका रही है, और यह प्रेरणा इस रूप में रही है कि निरंतर आपके प्रश्न आते गए हमारे इन लेक्चर्स के ऊपर।
हमने प्रयास किया कि जो आपके प्रश्न हैं उन प्रश्नों का समाधान पहले दूं, क्योंकि वे प्रश्न पिछली श्रृंखलाओं से जुड़े हुए हैं, इसलिए सबसे पहले हम उन प्रश्नों की चर्चा करेंगे। प्रश्नों में मैं एक चीज स्पष्ट बता दूं कि कुछ अशुद्धियां आई हैं लिखने में। मैंने प्रश्न को एज इट इज रखा है, इसलिए इसको ये नहीं समझा जाए कि हमने गलत प्रश्न रखा है। हमारे मित्रों के जिस प्रकार के प्रश्न हैं उन प्रश्नों को आपके सामने हम लेकर के चलेंगे। और इसलिए सबसे एक आवश्यक बातें मैं कहना चाहूंगा कि आप यदि अपने प्रश्न को अपने नाम के साथ दें, किसी गुह्य नाम के साथ ना दें, तो हमें भी प्रसन्नता होगी कि मैं ऐसे अपने मित्रों का नाम के साथ प्रश्नों का उत्तर दूं। तो चलें हम प्रश्न से प्रारंभ करते हैं। हमारा जो पहला प्रश्न था वो प्रश्न है इस प्रकार कि सरोज एक अकारांत स्त्रीलिंग शब्द है। गलती है कि है नहीं होना चाहिए, ये है होना चाहिए कि सरोज एक अकारांत स्त्रीलिंग शब्द है, इसके विभक्ति किस प्रकार चलेंगे, इसके विभक्ति किस रूप में, इसके विभक्ति रूप, इसके विभक्ति रूप किस प्रकार चलेंगे। इसमें दो तरह से हमें देखना है कि पहला प्रश्न ही गलत है। प्रश्न इसलिए गलत है कि सरोज शब्द स्त्रीलिंग नहीं है, सरोज शब्द अकारांत भी नहीं है, सरोज शब्द नपुंसक लिंग है और Sanskrit में यह प्रयोग सरोजम होता है। मैं समझता हूं कि जैसे ही हमने सरोजम कहा और नपुंसक लिंग कहा, वैसे ही आपके मन में विचार कौंध चुके होंगे कि नपुंसक लिंग और अगर सरोजम यानी मां हलंत से अंत होने वाला है तो निसंदेह उसका रूप फलम की तरह चलेगा। ठीक है, तो इसलिए ये जो प्रश्न बना स्त्रीलिंग शब्द नहीं है, इसलिए अकारांत स्त्रीलिंग तो जनरली नहीं होते हैं, अपवाद कहीं हो तो साहित्य से ढूंढना पड़ेगा, लेकिन सामान्य रूप से अकारांत स्त्रीलिंग शब्द नहीं होते। व्यवहार में अकारांत स्त्रीलिंग शब्द नहीं आते, व्यवहार में सामान्य रूप से आकारांत ई नदी की तरह ईकारांत और उ वधू की तरह उकारांत शब्द प्रायशः देखे जाते हैं। तो इस प्रकार मैं समझता हूं कि आपके इस प्रश्न का उत्तर मिल गया होगा दोनों एक साथ, क्योंकि यह स्त्रीलिंग नहीं है तो यह पहला उत्तर हुआ, और दूसरा इसकी इसके विभक्ति रूप कैसे चलेंगे, तो दूसरा उत्तर यह हुआ कि फलम की तरह इसके रूप हम चलाएंगे। दूसरा प्रश्न, क्या Sanskrit में सिंपल प्रेजेंट टेंस और प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस में अंतर है? जैसे वह क्रिकेट खेलता है, सह क्रिकेटम खेलति, वह क्रिकेट खेल रहा है का क्या सह क्रिकेटम खेलन अस्ति उपयुक्त अनुवाद होगा? इससे पहले कि मैं प्रश्नों का उत्तर दूं, हमारे लिए एक विशिष्ट सावधानी है। हम अगर Sanskrit भाषा सीख रहे हैं तो हमें Sanskrit भाषा ही सीखनी चाहिए।
हम इंग्लिश के आधार पर या हिंदी के आधार पर या किसी अन्य भाषा के आधार पर किसी दूसरी भाषा को समझने का प्रयास ना करें, क्योंकि हर भाषा की अपनी वैयक्तिक अभिव्यक्ति होती है और उस अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता उस भाषा मात्र के पास है। उनकी उस स्वतंत्रता का उपयोग समझने के लिए हम किसी दूसरी भाषा में नहीं लाएंगे। क्या तात्पर्य हुआ? कहने का तात्पर्य यह है कि आपने कहा कि इंग्लिश के आधार पर सिंपल प्रेजेंट टेंस और प्रेजेंट कंटिन्यूअस, इसका तो मतलब यह हुआ कि आप अनुवाद सीख रहे हैं, और मेरा प्रयास यह है कि मैं अनुवाद के माध्यम से भाषा ना सिखाऊं, क्योंकि अनुवाद का जरिया केवल दो भाषा बन गई हमारे लिए, या तो इंग्लिश या हिंदी। लेकिन कल को कोई मराठी में भी पूछ सकते हैं, तमिल में भी पूछ सकते हैं, तेलुगु में भी पूछ सकते हैं, भोजपुरी में भी पूछ सकते हैं। तो क्या हम उन उन भाषाओं की अभिव्यक्तियों के अनुसार Sanskrit के व्याकरण को बदलेंगे? यह तो संभव नहीं है। इसीलिए Sanskrit की जो प्रकृति है उस प्रकृति के अनुसार हम Sanskrit भाषा को जानें। अब आपका जो प्रश्न है हम उस प्रश्न की चर्चा करते हैं, और वो प्रश्न यह है कि वह क्रिकेट खेलता है, सह क्रिकेटम खेलती। मैं मानता हूं कि वाक्य सही है, संशोधन केवल एक यह है कि क्रिकेटम शब्द सामान्यतया अभी तक Sanskrit में प्रयोग में नहीं आया है। मैं प्रयास की प्रशंसा कर रहा हूं, लेकिन अच्छा हो कि क्रिकेट की क्रिकेटम की जगह अगर हम क्रिकेट क्रीडाम कह दें तो वो अच्छा होगा, क्योंकि क्रिकेट शब्द जो है वो Sanskrit का नहीं है और हमें यहाँ पर उसके लिंग निर्धारण करने में हम नपुंसक लिंग लगाएं या स्त्रीलिंग लगाएं या पुल्लिंग लगाएं, यह कठिनाई होती है। अंग्रेजी के जो सामान्य शब्द हैं उनमें हम लास्ट में हलंत ले आते हैं और तदनुसार उसकी प्रकृ-, प्रकृति के अनुसार जो Sanskrit के शब्द हैं हम उनको जोड़ देते हैं। तो क्रिकेटम अगर आपने रखा तो वहां पे क्रिकेट क्रीडाम है, हम उस जगह पर उसको ले लेंगे, क्रिकेट क्रीडाम खेलती। अन्यथा संरचना की दृष्टि से आपका यह वाक्य सर्वथा शुद्ध है। अब प्रश्न उत्पन्न होता है, वह क्रिकेट खेल रहा है। आप हिंदी और इंग्लिश के अलावा क्या अन्य भाषाओं में भी ये खेल रहा है वाली अभिव्यक्ति है क्या? जो इंग्लिश में आईएनजी है वह अभिव्यक्ति है क्या? देखना पड़ेगा, सोचना पड़ेगा। मैं समझता हूं कि Sanskrit खेलता है और खेल रहा है, इन दोनों अभिव्यक्तियों में किसी भी प्रकार का अंतर नहीं मानता। अर्थात अगर खेलता है या खेल रहा है, दोनों को हम एक ही रूप में देखेंगे। आपने बड़ा अच्छा प्रयोग दिया है खेलन, लेकिन मैं समझता हूं कि Sanskrit की मर्यादा की दृष्टि से, Sanskrit भाषा के सौंदर्य की दृष्टि से यह अभिव्यक्ति गलत है और इसका प्रयोग नहीं करना चाहिए। यह मेरा आप लोगों से एक निवेदन है कि हम इस प्रकार का प्रयोग नहीं करें। हाँ, एक प्रवृत्ति आजकल चल पड़ी है कि ये खेल रहा है या प्लेइंग, इस प्रकार के वाक्यों का अनुवाद पूछा जाता है और उस पूछने के क्रम में जो शत्रु प्रत्ययांत शब्द है या शानच शानच प्रत्ययांत शब्द है, ऐसे प्रयोग को सिखाया जाता है। उचित नहीं है ये, क्योंकि Sanskrit इस प्रकार की बात नहीं करता। Sanskrit भाषा में ऐसा प्रयोग नहीं दिखता। अगर आधुनिक प्रयोग कहीं प्राप्त होता भी है तो मैं समझता हूं कि वह Sanskrit भाषा के अनुकूल नहीं है। इसीलिए दोनों जगह हमें प्रयोग करना चाहिए, खेलती खेलती। खेलन अस्ति शब्द प्रयोग गलत है। मैं समझता हूं कि आपके सामने दूसरे प्रश्न का उत्तर आपको मिल गया होगा। अब है प्रश्न तीन, वह हंसता हुआ जा रहा है, वह हंसता हुआ जाता है, वह गीत गाता हुआ जाता है, वह गीत गाता हुआ जा रहा है। मुझे प्रसन्नता हो रही है कि आपने मेरे लेक्चर को बड़ी ही सावधानी से सुना, क्योंकि मैंने अपने आखिरी लेक्चर में रोते हुए आते हैं सब, हंसता हुआ जो जाएगा, हमने इसका अनुवाद आपके सामने प्रस्तुत किया था और उसी में से आपने आखिरी ये वाक्य रखा है, रोते हुए आते हैं सब और रोते हुए आ रहे हैं सब। हम एक एक के अनुसार चलते हैं। जैसा कि हमने शुरू में ही आपसे कहा कि जाता है और जा रहा है, यह प्रयोग गलत है। इसलिए हसन अस्ति या हसन गच्छति, गायन गच्छति, ये व्यवहार गलत है, यह प्रयोग गलत है। लेकिन अब इस वाक्य के ऊपर तो चर्चा अवश्य करें और वह चर्चा है सह हसन गच्छति। ठीक है, कोई दोष नहीं है, क्योंकि हसन शब्द यहां पर सह का विशेषण बना और तदनुरूप यह वाक्य आपका सही है कि वह हंसता हुआ जा रहा है। लेकिन आपने पूछ लिया कि वह हंसता हुआ जाता है, सह हसन, ठीक है, सह हसन गच्छति यहां पर भी है, क्योंकि मैंने पहले ही कहा कि जाता है और जा रहा है में Sanskrit भाषा किसी प्रकार का भेद नहीं करती। अब दूसरा है कि वह गीत गाता हुआ जाता है, सह गीतम गायन गच्छति, यह भी सही है। लेकिन अब एक चीज ध्यान देना है यहां पर कि यह गायन जो शब्द है, आप किसे इसका विशेषण मानना चाहते हैं, सह का विशेषण या गीतम का विशेषण? सह का विशेषण है तो आप इसे ऐसे देखें, क्योंकि सह गीतम गायन गच्छति सही है, कोई दोष नहीं है, क्योंकि यह सह का विशेषण बन रहा है। पुनः वह गीत गाता हुआ जा रहा है तो सह गीतम गायन गच्छति, कोई अंतर नहीं है दोनों में। मैं पुनः आपके सामने यह अपना विचार प्रस्तुत कर रहा हूं कि गायन गच्छति, सह गायन गच्छति ठीक है, लेकिन ये जो जा रहा है या जाता है इसमें अंतर नहीं करें।
लास्ट में रोते हुए आते हैं सब, रुदंतः सर्वे आगच्छन्ति, और रोते हुए आ रहे हैं सब, इसका भी यही होगा कि रुदंतः सर्वे आगच्छन्ति। तो इस प्रकार इस तीसरे प्रश्न का भी समाधान हमने प्रस्तुत किया, लेकिन इस समाधान के मूल में जो विषय आपके सामने हमने प्रस्तुत किया वो समझना अधिक आवश्यक है। और वो समझ यह है कि जा रहा है, जाता है, जो प्रेजेंट कंटिन्यूअस की बात आपने की, हमें लग रहा है कि उसमें अंतर नहीं करना चाहिए। Sanskrit में इस प्रकार का अंतर सामान्यतया नहीं प्राप्त होता, कम से कम लौकिक Sanskrit साहित्य में इस प्रकार की प्रवृत्ति नहीं देखी जाती है। आधुनिक Sanskrit साहित्य में प्रवृत्ति देखी जा रही होगी जो मैं अभी तक देख नहीं पाया, लेकिन यदि कहीं है तो आप उसे सुंदर Sanskrit न माने, हम इसे जुगाड़ Sanskrit जरूर कहेंगे। प्रश्न संख्या चार, यह प्रश्न निस्संदेह हम सबके लिए एक यक्ष प्रश्न है, लेकिन Sanskrit में ऐसा नहीं है कि किसी भी समस्या का समाधान नहीं हो। पहले प्रश्न देखते हैं क्या है और क्यों मैंने इस प्रश्न को इतना कठिन बना करके आपके सामने प्रस्तुत किया है। प्रश्न है, how to decide gender of nouns in Sanskrit? At times it is very confusing. For example, how come vriksh is masculine but pushpa, van and patra are neuter genders? Is there any way to ascertain the gender of a noun in Sanskrit? प्रतिदिन यह प्रश्न पूछा जाता है कि सर, किसी भी शब्द का लिंग निर्धारण कैसे करें? लिंग पर एक विशेष चर्चा मैं आगामी कक्षा में करूंगा और आपके इन सारे प्रश्नों का उत्तर दूंगा, लेकिन यहां पर जो मैं समझता हूं आवश्यक अभी आपको बताना वह यह है कि हमें यह देखना है कि Sanskrit में जो शब्द निर्माण है वह वस्तु की प्रकृति के अनुसार लिंग निर्धारण करता है अथवा शब्द स्वयं अपनी संरचना के अनुसार अपने लिंग को प्रकट करता है। मैं समझता हूं आप इन दोनों के बीच में अंतर समझ पा रहे होंगे। प्रायशः यह देखा जाता है कि Sanskrit के जो शब्द होते हैं उन शब्द की स्वयं की अपनी प्रकृति होती है। शब्द की संरचना के अनुसार शब्द के जो होते हैं वो लिंग हम जान पाते हैं। अन्यथा कभी-कभी आप पाएंगे कि शब्द तो है स्त्री, शब्द तो है पत्नी, पत्नी स्त्री होंगी, लेकिन उसके लिए एक शब्द है दारा, और यह दारा शब्द Sanskrit में पुल्लिंग है।
अग्नि शब्द हिंदी में आपके मनोमानसिकता में यह पूरी तरह से घुसा होगा कि अग्नि तो स्त्रीलिंग है, लेकिन नहीं, Sanskrit में अग्नि शब्द पुल्लिंग है। इसी प्रकार व्यक्ति शब्द, व्यक्ति शब्द भी लगता है कि जैसे पुल्लिंग हो, क्योंकि हम हम सारे आदमियों के लिए व्यक्ति शब्द का प्रयोग बिना किसी रोक टोक के कर डालते हैं, लेकिन व्यक्ति शब्द स्त्रीलिंग है। और तो और मित्रों, जो मित्र शब्द है, जो मित्रों मैंने आपसे कहा, वो मित्र शब्द भी Sanskrit में नपुंसक लिंग है। इसीलिए ध्यान रखना है कि व्यक्ति विशेष के रूप स्वरूप के आधार पर लिंग निर्धारण के लिए हम विशेष्य विशेषण का प्रयोग करते हैं, विशेषण का प्रयोग करते हैं, और विशेषण उसकी प्रकृति को बताता है। लेकिन जब शब्द मात्र को हम ध्यान देते हैं तो शब्द अपनी प्रकृति से अपने लिंगों का बोध हमें कराता है। मैं लिंग के विषय में अभी इतनी मात्र चर्चा रखता हूं, लेकिन जब आगे हम लिंग के ऊपर में अपनी कक्षा करेंगे तो ऐसी सारी समस्याओं का समाधान हम आपके सामने प्रस्तुत करने का प्रयास करेंगे। आशा है मेरे मित्र जिन्होंने आपने ये चारों प्रश्न हमसे किया है, उनको अपनी आशा के अनुसार, अपनी आकांक्षा के अनुसार उत्तर प्राप्त हो गए होंगे। अब हम आज की अपनी जो मुख्य कक्षा है, अपनी जो मुख्य श्रृंखला है, हम उसके ऊपर चर्चा करते हैं, और वो चर्चा है संख्याओं का। पिछली कक्षा में हमने संख्याओं के ऊपर में अच्छा खासा श्रम किया था उसको प्रकट करने के लिए आपके सामने, लेकिन फिर भी क्या है कि संख्या एक अबूझ पहेली बनी रहती है। लंबी लंबी संख्याएं होती हैं, बड़ी बड़ी संख्याएं होती है। इंग्लिश में तो हम उसे मिलियन, बिलियन, ट्रिलियन आदि से कह डालते हैं, लेकिन आप लोग Sanskrit में जानते हैं कि Sanskrit में हम ये परंपरा लेकर के एकक, दशक, शतक, सहस्र, फिर उसके बाद आगे लेकर के चलते चले जाते हैं, और कहाँ पद्म, नील, शंख आदि तक की संख्याओं की परिगणना हम अपने विवेचन के क्रम में कर डालते हैं। समझ के लिए आसान है, लेकिन जब भाषा में इन संख्याओं को पिरोया जाए तो कैसे प्रस्तुत करें, कठिनाई वहां से उत्पन्न होती है। जैसा कि मैंने प्रारंभ में भी आप लोगों से चर्चा की थी कि संख्या वस्तुतः विशेषण है। हम विशेषण रूप में संख्या का प्रयोग करते हैं सामान्यतया। अगर आप स्वतंत्र प्रयोग करें तो हो सकता है कि वहां विशेष्य बन जाए, हो सकता है कि वहां पर वो संज्ञा बन जाए, लेकिन सामान्यतया संख्या विशेषण के रूप में हम प्रयोग में लाते हैं। इसीलिए संख्या की यह प्रवृत्ति है कि वह तीनों लिंगों में चलेगी, लेकिन तीनों लिंगों में चलेगी, वचन भी तो देखने होंगे। पिछली कक्षा में चर्चा की थी कि एक चूंकि एक होता है, इसीलिए इसके द्विवचन और बहुवचन नहीं होंगे।
दो, चूंकि दो है इसीलिए इसके दो वचन, एक वचन और बहुवचन नहीं होंगे। इसी प्रकार दो से आगे की जितनी भी संख्या होगी वो संख्या कभी भी उस संख्या के सौभाग्य में एक वचन होना और द्विवचन होना नहीं है, क्योंकि स्वयं उसकी सत्ता जो है वह बहुवचन की है। तो इसलिए हम जब भी प्रयोग करेंगे इस प्रयोग को खास करके ध्यान में रखना है ताकि प्रयोग के क्रम में किसी भी प्रकार की असावधानी ना हो। अब इसके बाद हम चलते हैं, ये जानने की कोशिश करते हैं कि सामान्य व्यवहार में हम संख्या का प्रयोग किन किन प्रकारों से करते हैं। हम प्रयोग करते हैं संख्या का विशेषण, जिसकी हमने चर्चा की। हम प्रयोग करते हैं पूरणी के रूप में। प्रश्न उत्पन्न होता है ये पूरणी है क्या? हम जैसे कहते हैं ना पहला, दूसरा, तीसरा, फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड, फोर्थ, इस प्रकार के प्रयोग को पूरणी संख्या कहते हैं। और इसको आप जानते हैं प्रथम, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ, पंचम आदि रूप में। तो इसकी चर्चा करेंगे। फिर है वाग व्यवहार। ये वाग व्यवहार कोई व्याकरण का सिद्धांत या किसी ग्रंथ का सिद्धांत नहीं है। हमने केवल आपकी समझ को बढ़ाने के लिए इस शब्द का यहां प्रयोग किया है। वाग व्यवहार से क्या तात्पर्य है? हम अपने घर में कहते हैं कि भाई दो चार फल ले आना, तीन चार रोटी दे देना, दो चार लोगों को बुला लो। मुहावरा में जी ये दो चार, तीन पांच, पांच छह, इस प्रकार के जो प्रयोग करते हैं इसकी भी अभिव्यक्ति संख्या के माध्यम से निकलती है। लेकिन इसका प्रयोग कैसे करेंगे हम उसको जानेंगे। और चौथा प्रयोग है बार का। ध्यान रखेंगे, बार यानी वार, वारम। हम कहते हैं ना, वो एक बार आया, दूसरी बार चला गया, तीसरी बार किसी ने देखा नहीं, चौथी बार मेरे मन में मिलने की इच्छा होती है, पांचवी बार काश वह होता। तो इस प्रकार जो ये पहली, दूसरी, तीसरी बार का जो प्रयोग करते हैं, इसकी भी अभिव्यक्ति संख्या के माध्यम से ही निकल रही है। और इस अभिव्यक्ति को हम कैसे प्रस्तुत करेंगे हम उसे भी जानेंगे। हम सबसे पहले पूर्व विशेषण की चूंकि हमने बहुत चर्चा कर ली है, पिछले मेरे ख्याल से दो तीन लेक्चर में आप देखेंगे तो संख्याओं के ऊपर में स्पेशली बहुत क्रमशः हमने फोकस किया था विशेषण को बताने के क्रम में, इसलिए मैं विशेषण को छोड़ रहा हूं और मैं पूर्णी संख्या के परिचय से बात शुरू कर रहा हूं। पूर्णी संख्या में हमने दो टेबल अभी आपके सामने आएगा, उस टेबल में आप देख पाएंगे कि प्रथमतः दशम पर्यंतम और एकादशतः ऊनविंशति शततम पर्यंतम जो हमने पूरणी संख्या बनाई है वो आपके सामने अभी टेबल पे दिखना चाहिए। वो संख्या क्या है? प्रथम, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ, पंचम, षष्ठ। ध्यान रखना है, ये जो षष्ठ शब्द है ना, इसको लोग षष्ठम लिख देते हैं अज्ञानवश।
षष्ठम प्रयोग नहीं होगा, यह षष्ठ होगा। इसी प्रकार सप्तम है। इस सप्तम शब्द में भी मां में हलंत नहीं दिखना चाहिए, अष्टम में भी हलंत नहीं दिखना चाहिए, नवम में भी हलंत नहीं दिखना चाहिए और दशम में भी हलंत नहीं दिखना चाहिए। तो इस प्रकार एक से लेकर के दस तक की जो पूर्णी संख्या बनी, वो पूर्णी संख्या इस प्रकार है: प्रथम, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ, पंचम, षष्ठ, सप्तम, अष्टम, नवम और दशम। इसके बाद पूर्णी संख्या की प्रकृति बदल जाती है। कैसे, उसको देखते हैं। एकादशतः ऊन विंशतितम पर्यंतम, यानी 11 से लेकर के 19 तक की जो संख्या है, हम उसकी पूर्णी को कैसे समझें। एकादश, सावधानी है, ये एकादशम नहीं है और ना ही यह एकादशतम अभी हमने बनाया है। ये एकादश है, द्वादश है, त्रयोदश है, चतुर्दश है, पंचदश है, षोडश है, षड्दश नहीं षोडश है, सप्तदश है, अष्टादश है और ऊनविंशति है। ध्यान रखना है यहां पर ऊनविंशति को कभी-कभी नवदश भी कहा जाता है। कभी-कभी नहीं, गलत प्रयोग नहीं है, आप चाहे तो इनका प्रयोग कर सकते हैं। नवदश ये जो है ऐसा प्रयोग आप ला सकते हैं, लेकिन व्यवहार में या साहित्य में नवदश प्रयोग जो है बहुत कम प्राप्त होता है, इसीलिए ऊनविंशति हमने प्रयोग लिया है। और आप लोग सभी जानते हैं कि जितने भी दहाई के अंक हैं, चाहे वो 20 हो, 30 हो, 40 हो, 50 हो, 60 हो, 70 हो, 80 हो, 90 हो और 100 हो, उनकी अभिव्यक्ति के लिए उस मूल संख्या के इस प्रारंभ में हम ऊन लगा देते हैं और ऊन का मतलब होता है एक कम। ठीक है कि अगर हम ऊन विंशति कहते हैं तो इसका क्या अर्थ हो जाएगा, 20 में एक कम, 19 हो गया। तो इसी तरह से यहां तक की पूर्णी संख्या बनी, जिसको मैं रिपीट कर दूं, एकादश, द्वादश, त्रयोदश, चतुर्दश, पंचदश, षोडश, सप्तदश, अष्टादश, ऊनविंशति। अब इनके प्रयोग लिंगों के अनुसार हो जाएंगे। जैसे हमने कहा प्रथम, तो प्रथमः छात्रः पुल्लिंग हो गया, प्रथमा छात्रा स्त्रीलिंग हो गया और प्रथमम दलम नपुंसक लिंग हो गया। इसी प्रकार अगर दशम शब्द को ले लें तो दशमः बालकः, दशमी बालिका, मैं दशमी से मुझे याद आ रहा है कि अभी कल ही आप लोगों ने इस दशहरे के अवसर पर दशमी तिथि आपने सुनी होगी। यह जो तिथि शब्द है स्त्रीलिंग है, इसीलिए प्रयोग किया गया दशमी, यानी कल दशमी थी और आज एकादशी है। इस लोक व्यवहार में एकादशी शब्द को आप प्रयोग में लाते होंगे, क्योंकि एकादशी इसलिए कहा जाता है या द्वादशी इसलिए कहा जाता है कि यह स्त्रीलिंग है। तो इस प्रकार दशमः बालकः, दशमी तिथि और दशमम दलम, दशमम फलम। तो इस प्रकार से हम लिंगों के अनुसार इसके प्रयोग करते हैं और रूप जो चलेंगे यह भी स्पष्ट है। अगर पुल्लिंग है तो बालकः की तरह, देवः की तरह, रामः की तरह। अगर स्त्रीलिंग है तो वहां पर भी हम देखते हैं कि अगर दीर्घ ईकारांत शब्द है तो नेचुरली वह नदी की तरह रूप चलाएंगे स्त्रीलिंग में, जैसा कि हमने पहले प्रयोग देख चुक लिया है इसका, हमने आपके सामने पूरी इन विभक्तियों का परिचय दिया है कि कैसे विभक्ति कन्वर्ट करेंगे। और तीसरा बना फलम की तरह, फलम फले फलानि, फलम फले फलानि, तो प्रथमम प्रथमे प्रथमानि, प्रथमम प्रथमे प्रथमानि, और उसके बाद क्रमशः वह रूप आपको पुल्लिंग की तरह तृतीया से चलते चले जाएंगे। इसके बाद प्रयोग हम देखते हैं। वह प्रयोग है, हमने संख्या के अन्य रूप भी लिए हैं यहां पर। अब इन संख्याओं की अभिव्यक्ति कैसे होगी? बड़ी बड़ी संख्याएं आती है, उनको हम कैसे Sanskrit में प्रयोग में लाएंगे? तो अपनी सुविधा के लिए हमने यहां पर उदाहरण में लिया है सात सौ पंचानवे शब्द। और ये जो सात सौ पंचानवे है इसका मतलब हुआ, अब देखेंगे कि जो इकाई है, एकक, दशक और शतक, हम इनसे क्रमशः ले जाते हैं। और क्या है, पंच नवत्युत्तर सप्तशतम, यानी पहले हमने पांच को लिया, पंच है, उसके बाद हमने नौ को लिया, सॉरी नौ नहीं कहना चाहिए, नब्बे को लिया, क्योंकि नब्बे में पांच जुड़ करके पंचानवे होता है, तो नब्बे लिया, पांच हुआ, उसके बाद फिर नब्बे, नवत्युत्तर, और फिर बाद में सात सौ को लिया है सप्तशतम, तो पंचनवत्युत्तर सप्तशतम। इसके लिए नीचे आपके सामने देखेंगे कि एक समीकरण है, एक इक्वेशन हमने बना करके रखा है, एककम, दशकम और शतकम। इसका मतलब क्या हुआ है कि पहले हम इकाई शब्द को संख्या में प्रयोग में लाएंगे, उसके बाद हम दहाई शब्द को संख्या में लाएंगे, और फिर उसके बाद शतक जो सैकड़ा है उसको हम संख्या में जोड़ेंगे, तब जाकर के यह शब्द निष्पन्न होगा पंचनवत्युत्तर सप्तशतम।
दूसरा, इसमें हमने अलग अलग ढंग से दो बड़े उदाहरण आपके सामने रखे हैं। यह उदाहरण है पंद्रह हजार छह सौ तिहत्तर। जो इक्वेशन हमने पीछे रखा था, एक एकक, दशक और शतक का, इकाई, दहाई और सैकड़ा का, या उसके बाद फिर हजार भी आ रहा है क्योंकि पंद्रह हजार छह सौ तिहत्तर है। तो सबसे पहले तिहत्तर देखते हैं। वो तिहत्तर क्या है, आप देखेंगे कि त्रिसप्तति, इसमें भी तिहत्तर में जो तिहत्तर का तीन है यह इकाई है और जो सत्तर है वह दहाई जिसे दशक हम कहेंगे। तो तीन को पहले प्रयोग में लाएंगे और दस को बाद में प्रयोग में लाएंगे।
जी।
लोग पंद्रह हजार छह सौ तिहत्तर जिसकी चर्चा कर रहे थे और पंद्रह हजार छह सौ तिहत्तर में हमने एक बात आपके सामने प्रस्तुत करने की कोशिश की थी और उसमें हमने दिखाने का प्रयास किया था कि तिहत्तर उसके बाद प्लस छह सौ प्लस पंद्रह हजार जो आपके स्क्रीन पर अभी आ रहा है, और तिहत्तर की हम व्याख्या कर रहे थे तो देखेंगे तिहत्तर आपके नीचे त्रिसप्तति आ रहा है। अब क्या होता है कि जब बड़ी बड़ी संख्याओं को हम जोड़ते हैं तो हम अगर एक साथ त्रिसप्तति, षट सप्त, पंचदश इस तरह करेंगे तो Sanskrit में ऐसी अभिव्यक्ति नहीं होती। हर एक इकाई के बाद हम अधिक शब्द जोड़ते हैं। आप चाहें तो इसके साथ उत्तर शब्द भी लगा सकते हैं, यानी अधिक के स्थान पर उत्तर शब्द का भी प्रयोग किया जा सकता है। जैसे देखेंगे कि क्या लिखा हुआ है, तिहत्तर त्रिसप्तति प्लस अधिक यानी त्रिसप्तत्यधिक प्लस षट शत छह सौ प्लस अधिक यानी त्रिसप्तत्यधिक षट शताधिक पंद्रह हजार, तो पंचदश सहस्रम। तो इस प्रकार यह शब्द बन जाता है त्रिसप्तत्यधिक षट शताधिक पंचदश सहस्रम। हमने एक और बड़ी संख्या ली है आप लोगों के लिए, क्योंकि संख्याओं की संख्या तो बढ़ती ही चली जाएगी, केवल इसे समझना है, हमें फॉलो करना है। जो ऊपर में पंद्रह हजार छह सौ तिहत्तर का जो क्रम रखा है हम उसी क्रम में आगे की चर्चा करेंगे। और वो कम क्रम क्या है, देखिए एक लाख पंद्रह हजार तीन सौ बत्तीस, मतलब एक लाख पंद्रह हजार तीन सौ बत्तीस। अब इसको कैसे लिखेंगे, समझने के लिए, अभ्यास के लिए तो प्रयोग वैसा ही होना चाहिए जैसा हमने शुरू में कहा। जैसे उसमें आप सबसे लास्ट में देखे होंगे जो अपने राइट हैंड साइड में दाहिनी तरफ शब्द है बत्तीस, तो हम बत्तीस का प्रयोग पहले करेंगे, फिर उस बत्तीस सौ में तीन सौ जोड़ेंगे, जोड़ेंगे, फिर उस तीन सौ में हम पंद्रह हजार को जोड़ेंगे और उस पंद्रह हजार में फिर आखिरी जो लाख की संख्या है उसको जोड़ेंगे। तदनुसार ये शब्द जो आपके सामने आ रहा है या आया होगा, जो स्क्रीन पे आपने देखा है, वह इस तरह से है, द्वात्रिंशदधिक त्रिशताधिक पंचदश सहस्राधिक लक्षम।
पुनः देखें, द्वात्रिंशदधिक, द्वात्रिंशत होता है बत्तीस के लिए, त्रिशताधिक तीन सौ के लिए, पंचदश सहस्राधिक पंद्रह हजार के लिए, और एक लक्ष है तो शताधिक लक्षम कहने मात्र से भी एक लाख का बोध होता है। लेकिन अगर यही दो लाख होता, तीन लाख होता, तो दो के अनुरूप यहां पर हम शब्द लगा देते द्विलक्षम या त्रिलक्षम। तो तदनुसार ये पूरा का पूरा जो है एक लाख पंद्रह हजार तीन सौ बत्तीस, इसको हम इस प्रकार कह सकते हैं द्वात्रिंशदधिक पंचदश सहस्राधिक, द्वात्रिंशदधिक त्रिशताधिक पंचदश सहस्राधिक लक्षम। पता मुझे ऐसा लग रहा है कि इस प्रकार के प्रयोग से हम घर में भी इस क्रीड़ा को खेल सकते हैं। अपने मन से किसी भी प्रकार से कभी भी किसी भी मित्र से कहें कि वो Sanskrit के लिए आपको इंग्लिश में या हिंदी में कोई संख्या दे, और तदनुसार इसी नियम को सावधानी से प्रयोग करेंगे, आपके सामने संख्या Sanskrit में स्वयमेव उपस्थित हो जाएगी। अर्थात संख्या पे आपकी जो कह सकते हैं संख्या पे आपका अधिकार बन जाएगा, लेकिन अभ्यास करते हुए। केवल देखने मात्र से, इस लेक्चर को सुनने मात्र से Sanskrit का बोध नहीं होना है। Sanskrit का ज्ञान तो आप अगर इस लेक्चर के आधार पर आप अभ्यास करेंगे तभी हम उन उन विषयों को अच्छी तरह से जान पाएंगे और समझ पाएंगे। हमने एक चर्चा और की थी, वो चर्चा थी वाक व्यवहार की। और वाक व्यवहार के क्रम में यह भी बताने का प्रयास किया था कि हम डे टू डे लाइफ में, अपने दैनंदिन जीवन में प्रयोग करते हैं, अरे दो तीन बच्चों को तो बुला लो, पांच सात लोग रहते तो अच्छा होता। अब ऐसे प्रयोग को हम कैसे लाएं? और Sanskrit में ये अभिव्यक्ति है, ऐसा नहीं है कि जो मैंने शुरू में भूमिका में आपसे कहा कि हम हिंदी में ना समझें, इंग्लिश की बातों को Sanskrit में ना लाएं, वो सत्य है। लेकिन ऐसी बात नहीं है कि Sanskrit में भी ऐसी अभिव्यक्तियां हैं जो अन्य व्याकरण में है, अन्य भाषा में है। और हम आप सभी जानते हैं कि भारत की प्रायशः अधिकांश भाषा जो है वो Sanskrit से ही उपकृत है, Sanskrit से ही वो भाषाएं जो हैं वो पनपी है और बनी हैं। तो इसलिए Sanskrit की अभिव्यक्ति उन उन भाषाओं में तो होंगी ही। तो Sanskrit में भी ये अभिव्यक्ति है वाक व्यवहार में कि पांच चार लोगों को बुलाओ। अब हमने आपके सामने दो उदाहरण रखे हैं और वो उदाहरण देखिए, एक है पांच छह सात आठ। पांच छह और सात आठ क्या मतलब हुआ? जैसे कहते हैं पांच छह फल, हालांकि मैंने तृतीया विभक्ति का यहां प्रयोग किया है, पंचशैः फलैः, लेकिन समझ में यह नहीं आ रहा है कि यह पंचशैः क्या है, उसी को समझना है। यही वाक व्यवहार Sanskrit का है।
सामान्य नियम यह है कि अगर पांच और छह या सात और आठ या इस प्रकार की कोई अन्य संख्या हमारे सामने आ रही है तो उनमें से जो दूसरी संख्या है, जैसे पांच छह है तो छह दूसरी संख्या हुई, पांच पहली संख्या हुई, या इसी प्रकार सात आठ, सात पहली संख्या हुई, आठ दूसरी संख्या हुई, तो यहां पर जो आपको दूसरी संख्या है उस दूसरी संख्या को हम पुल्लिंग में कन्वर्ट कर देते हैं, अकारांत पुल्लिंग में कन्वर्ट कर देंगे और तदनुसार हम उसकी विभक्ति चलाएंगे। पंचशः पांच छह, बहुवचन बना लिया पंचशैः। सात आठ सप्ताष्टेषु दिवसेषु यानी सप्ताष्टाह दिवसाह, अर्थात सात आठ दिनों में। तो यहां जो आप देखेंगे ये बड़ा ही शुरू में प्रयोग में कई कई संख्याओं को अकारांत के कन्वर्जन में दिक्कत होती है। जैसे अभी षट शब्द है छह के लिए और वहां पर हमने पंचशः कर लिया। ये जो चीजें हैं ये मेरे ख्याल से कहीं ना कहीं मुझे तो आवश्यक ये था कि मैं आपके सामने सारी की सारी संख्याओं के को बना करके लाता, लेकिन तब आप जानते हैं कि केवल सारी संख्याओं का की अभिव्यक्ति यहाँ पर यदि आपके सामने लाते तो संख्या पे ही ये सालों भर लेक्चर चलने वाला था। इसीलिए केवल अभिव्यक्ति मात्र के लिए, समझ मात्र के लिए यहाँ पर हमने लाया है यह कि पंचशः पाँच छह है, दो तीन, ठीक है। तो ये द्वित्रय है, द्वित्रह हो गया ना, द्वित्रय दिवसैः, दो तीन दिनों से, है ना, तो ये द्वित्र शब्द बन जाता है। द्वित्राह जनाह, दो तीन लोग, पंचशाह जनाह, पांच छह लोग। इसी तरह सप्ताष्ट, सप्ताष्टाह दिवसाह, सात आठ दिन। तो ये जो चीजें हैं हम प्रयोग करते हैं, करेंगे। अगर कोई परेशानी होगी, अगर कोई समस्या मेरे मन में भी उत्पन्न होती है कि जो चीजें समझ में कठिनाई उत्पन्न करे, तो मैं आगामी के कक्षाओं में, आगामी की श्रृंखलाओं में उसे ला करके भी आपके सामने प्रस्तुत करने का प्रयास करूंगा, ताकि आपके मन में और मेरे मन में जो एक साथ उठने वाली समस्याएं हैं उन सारी समस्याओं का समाधान हो सके। इसके बाद बारम और वारम चर्चा हुई है। एक बार, दो बार, तीन बार, कई बार, बार बार, पहली बार, दूसरी बार, तो इस तरह के शब्द प्रयोग में आते हैं। हमने जो अभी रिपीटेड को दो तीन बार के शब्द बोले, उसमें संख्याओं से संबंध दो, संबद्ध दो शब्द थे, एक बार और पहली बार, है ना। आप कई ऐसे शब्द मिलते हैं, पहली बार तो खैर कई बार प्रयोग में आया है, फिल्मी गाने जो होते हैं उसमें पहली बार शब्द कई बार प्रयोग में लाए जाते हैं, लेकिन यह जो पहली शब्द है यह पूर्णी है, यह पूर्णी संख्या है। और बार शब्द जो है उसको हम बारम प्रयोग में लाएंगे।
ठीक है, तो अगर हम पहली बार कहते हैं तो उसको प्रथम वारम समझना चाहिए, लेकिन अगर एक बार कहेंगे तो एक बार का प्रथम वारम नहीं होगा। एक वारम का क्या होगा? एक बार, एक वारम। अभी देखेंगे आपके सामने स्क्रीन पे ये कुछ हमने शब्द ले रखा है। एक है, द्वि है, त्रि है, सप्तदश है, त्र्यशीति है। ये पांच शब्द हमने लिया है, क्रमशः जंप करके कहीं कहीं से चुन लिए हैं। इसका ये मतलब नहीं कि इन पांच शब्दों के पीछे कोई योजना है। योजना तो होती ही है, क्योंकि प्रयोजन मनुद्देश्य मंदोपि न प्रवर्तते, बिना प्रयोजन के मूर्ख भी कहीं प्रवर्तन नहीं करता, तो योजना तो है, लेकिन ये योजना नहीं है कि हमने सप्तदश ही क्यों लिया या हमने त्र्यशीति ही क्यों लिया। योजना केवल ये है कि हमने कहीं से पांच शब्द सुने और उन पांच शब्दों के माध्यम से आपको यह जानकारी दी जा सके कि वारम शब्द का प्रयोग कैसे करेंगे। तो एक बार एक वारम, दो बार द्विवारम, तीन बार त्रिवारम, सत्रह बार। कभी कभी चर्चा आती है कि मोहम्मद गजनवी ने भारत के ऊपर सत्रह बार आक्रमण किया और यह इतिहास में हम लोगों को रटाया जाता है। तो प्रश्न उत्पन्न होता है सत्रह बार के लिए क्या प्रयोग करें। इसी तरह मोहम्मद गोरी ने भारत पर आक्रमण किया या पृथ्वीराज चौहान से उनकी लड़ाई हुई। लड़ाई एक बार हुई हो, दो बार हुई हो, तीन बार हुई हो या सत्रह बार हुई हो, इसका निर्धारण करना इतिहासकारों का काम है। हमारे लिए तो यह विषय केवल इतना मात्र है कि वो वार जो है संख्या के साथ जुड़ा हुआ वो कितनी बार है। तो सत्रह बार हो या तीन बार हो, वहां पर हम वारम शब्द प्रयोग करेंगे। इसीलिए शब्द है सप्तदश वारम, यानी सत्रह बार। इसी तरह फिर है त्र्यशीति, क्या मतलब हुआ? तिरासी। हाँ, कि तिरासीवें बार। हालांकि उदाहरण हमें नहीं प्राप्त है कि तिरासीवें बार भी कहीं प्रयोग में आया है, लेकिन प्रयोग में लाया जा सकता है कि अपने तिरासीवें बार में किसी एक क्रिकेटर ने सेंचुरी लगाई, तो बन तो सकता है, उदाहरण तो बनाया जा सकता है। इसीलिए त्र्यशीति शब्द यहां लिया और इसमें भी त्र्यशीति वारम शब्द हम प्रयोग में लाते हैं। हम एक बार देखें कि हमने संख्याओं के विषय में क्या जान लिया है, क्योंकि शायद ये संख्या के ऊपर में आखिरी कक्षा हो, इसलिए मेरा यह दायित्व बनता है कि उन सारे विषयों को हम फोकस करें जो संख्या से संबद्ध आ जाए। हमने विशेषण के रूप में सबसे अधिक चर्चा की है और बहुत बार चर्चा की है। पिछली कक्षा में तो मैंने वाक्यों में प्रयोग करके भी इन संख्याओं को बताने का प्रयास किया था विशेषण के माध्यम से। हमने आज जो तीन नई चीजें आपके सामने प्रस्तुत की हैं वह है पूर्णी संख्या, वाक व्यवहार में प्रयोग में लाई जाने वाली संख्या और वार के साथ साथ जो प्रयोग में लाई जाने वाली संख्या है, हमने उस रूप में संख्याओं को रखा है।
हो सकता है कि संख्याओं का प्रयोग किसी अन्य तरीके से भी किया जा सकता हो या किया जा रहा हो, जहां पर मेरी दृष्टि नहीं गई। अगर आप इस रूप में कहीं जान रहे हो कि संख्याओं का प्रयोग है, तो मैं आपसे आशा करता हूं कि पुनः एक बार आप अपनी समस्याओं को हमारे पास भेजें। जिस प्रकार आज हमने आपकी समस्याओं का यहाँ समाधान प्रस्तुत किया, उसी प्रकार अगली श्रृंखला में भी उन उन समस्याओं का हम समाधान आपके सामने प्रस्तुत करेंगे। तो ये संख्या एक तरह से पूर्ण होती है और संख्याओं की चर्चा खत्म होती है। लेकिन हमने शुरू में एक और चर्चा की थी, वो चर्चा थी अव्यय की। इसकी भी बार बार चर्चा आ रही है। खलु की चर्चा, ही, नु, ऐसे कई शब्द होते हैं जिन शब्दों के आधार पर हम कई सारी अभिव्यक्तियों को प्रकट कर पाते हैं, कई सारी बातों को आपके सामने, हम लोगों के सामने प्रस्तुत कर पाते हैं Sanskrit में। अब जैसे भी है और ही है, एव और अपि, एव यानी ही और अपि यानी भी, प्रयोग तो होता ही है। और ये अव्यय ध्यान रखना है कि ये अव्यय केवल Sanskrit में ही नहीं है, बल्कि Sanskrit से ही अन्य भाषाओं में भी इन अव्ययों का संक्रमण देखा जाता है। हम हिंदी में भी कहते हैं कि ब्रह्म ही सत्य है, ब्रह्मैव सत्यम, हर प्रकार की संभावनाओं को रोक देते हैं। और एक जगह जैन दर्शन वाले कहते हैं कि यह भी सत्य है। देखें कि ये दो, खैर ये तो दर्शन परक अर्थ हो गया, लेकिन ये भी और ही प्रयोग बहुधा है। हम जब भी की बात करते हैं तो कई सारे विकल्प हमारे सामने उपस्थित होते हैं, तब भी बात करते हैं। और एव की जब बात करते हैं, ही की जब बात करते हैं, तो सारे विकल्पों को हम हटा देते हैं और एक निष्ठ हो जाते हैं, एक निर्णय मात्र में हम लीन हो जाते हैं। यही है अव्यय का चमत्कार। अव्यय की अभिव्यक्ति बड़ी सशक्त होती है और इसकी सशक्तता अभी केवल मैंने अपि और एव से आपके सामने प्रकट की है। इन सशक्तताओं को, इस क्षमता को और अव्यय की इस योग्यता को जानना बहुत ही आवश्यक है, क्योंकि अव्यय में एक सहायता क्या है अपने लिए कि हम अव्यय के रूप याद नहीं करते। जो शब्द जैसा है, जिस रूप में है, उसी तरह से उसका प्रयोग होगा। किसी भी प्रकार का इरोजन, किसी भी प्रकार का अपक्षय इस अव्यय के ऊपर नहीं होता, प्रभावित नहीं होता। अभी जो मैंने अपि शब्द और एव कहा, इस एव का आप प्रश्न पूछ सकते हैं कि सर ये तो अकारांत शब्द है, हो सकता है पुल्लिंग हो तो षष्ठी एक वचन एवस्य बनना चाहिए। नहीं, एवस्य नहीं बनेगा, क्योंकि अव्यय है और अव्यय में किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं होता। जैसा कि जब हमने आप लोगों को ल्यप और क्त्वा और तुमुन् प्रत्यय पढ़ाया था प्रत्ययों के क्रम में, तो उन प्रत्ययों के प्रयोग के क्रम में हमने बार बार कहा था कि ये अव्यय है और इसका रूप नहीं चलेगा। जैसे विहस्य शब्द प्रयोग किया था कि विहस्य का अर्थ होता है हंस कर के, लेकिन शब्द दिखने से ऐसा लगता है कि यह षष्ठी एक वचन हो। नहीं, ये षष्ठी एक वचन नहीं है, ये अव्यय है और हस धातु में ल्यप प्रत्यय लगा है वि उपसर्ग के साथ, इसलिए यह विहस्य बना है। और यह विहस्य अकारांत भी नहीं है जिसका हम रूप प्रयोग करेंगे विहस्येन तृतीया में या विहस्याय चतुर्थी में। एक और शब्द आपने सुना होगा, पढ़ा होगा, मैंने निर्देश दिया था, वो शब्द था विहाय। हम लोग यदा कदा साक्षात्कार में पूछ लेते हैं कि विहाय शब्द का परिचय दो, और जो भ्रांत बच्चे होते हैं वे छूटते ही कहते हैं चतुर्थी विभक्ति एक वचन। ऐसा नहीं है, यह भी क्या है, अव्यय है, क्योंकि इसके रूप नहीं चलते, वि उपसर्ग है, हा धातु है और ल्यप प्रत्यय है, और ल्यप प्रत्यय से, त्वा प्रत्यय से या तुमुन प्रत्यय से जो बनने वाले शब्द होते हैं वे सारे के सारे शब्द अव्यय होते हैं। इसी तरह ये जानकारी हम आपके सामने शेयर करना चाह रहे हैं कि अव्यय का प्रयोग बड़ा ही सरल होता है, लेकिन अव्यय किसी भी रूप में सामान्यतया आपको ना तो संज्ञा बनकर आता है ना विशेषण बनकर आता है, बल्कि वाक्यों में एक दृढ़ता, वाक्यों में एक अभिव्यक्ति प्रदान करने के लिए हम अव्ययों का प्रयोग करते हैं। कुछ अव्यय, देखिए इन अव्ययों को भी हम देखें कि दो तरह के होते हैं, एक सार्थक अव्यय होता है, एक निरर्थक अव्यय होता है। निरर्थक तो होना नहीं चाहिए, क्योंकि अगर व्यवहार में प्रयोग है तो उसे निरर्थक नहीं कहना चाहिए, क्योंकि हम उससे प्रयोग ले रहे हैं और जिन जिस चीज का हम प्रयोग लेते हैं उसको तो निरर्थक नहीं कहा जाना चाहिए, तो इसलिए निरर्थक होता नहीं। लेकिन यहां निरर्थक शब्द का अर्थ होता है कि बहुत अधिक उसके अर्थ का प्रभाव वाक्य पर नहीं पड़ता। अब जैसे खलु है, किल है, नू है, वे है आदि ऐसे जो है प्रयोग में आते हैं। हम लोग कभी-कभी कह देते हैं कि यह निश्चयार्थक अव्यय है, लेकिन प्रकृतिगत कोई इसका अर्थ सामान्यतया नहीं होता। कभी लोग इन अव्ययों का प्रयोग छंदः पूर्ति के लिए करते हैं। क्या मतलब कि जब वो श्लोकों का निर्माण करते हैं तब वो श्लोकों के निर्माण में इन अव्ययों को ले आते हैं। आपको कालिदास का प्रसिद्ध पद्य ज्ञात होगा, वह पद्य है अभिज्ञान शाकुंतलम के प्रथम अंक का कि सरसिज मनुविद्धम शैवले नापि रम्यम मलिनमपि हिमांशोर लक्ष्म लक्ष्मीम तनोति इयमधिक मनोज्ञा वल्कले नापि तन्वी किमिव हि मधुराणाम मंडनम ना कृतीनाम। चार चरण हैं, चारों पंक्तियों को मैं आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूं। इसमें शकुंतला के सौंदर्य का वर्णन है। पहली पंक्ति है सरसिज मनुविद्धम शैवले नापि रम्यम। इनमें जो शैवले नापि शब्द है, इसमें अपि शब्द का प्रयोग है। यहां पर यह सार्थक है। अपि शब्द का जो प्रयोग है यह अर्थ दे रहा है कि कमल से लिपटे हो, कमल काई से लिपटे होने पर भी सुंदर ही दिखता है। तो शैवले नापि, काई से भी, अर्थात किसी और भी चीज से लिपटे होने पर तो सुंदर लगता ही लगता है, लेकिन काई जो देखने में अच्छी नहीं है उससे लिपटे होने पर भी कमल जो है वो सुंदर प्रतीत होता है। दूसरी पंक्ति है मलिनमपि हिमांशोर लक्ष्म लक्ष्मीम तनोति।
मलिनमपि, मलिनम अपि। तो क्या कह रहा है कि चंद्रमा की किरणें, यानी चंद्रमा के कलंक युक्त होने पर भी चंद्रमा का जो कलंक है वह चंद्रमा की सुंदरता को बढ़ाता ही है। मैं साहित्य नहीं पढ़ा रहा हूं, मेरा ध्यान है अपि अपि के प्रयोग के ऊपर, उसको देखेंगे। मलिनमपि अर्थात चंद्रमा का जो कलंक है वो मलिन होते हुए भी, काल्य कालिमा युक्त होते हुए भी सुंदर प्रतीत होता है। तीसरी पंक्ति है इयम अधिक मनोज्ञा वल्कलेनापि तन्वी, अर्थात ये तन्वी, ये शकुंतला, तन्वी दुबली पतली, ठीक है, दुबली पतली होने पर भी अत्यधिक मनोज्ञा है, मन को बहुत ही सुंदर प्रतीत हो रही है। और आखिर में जो वाक्य है उसमें भी एक अव्यय है, वो है किमिव ही। एक तो किम इव है, इव भी अव्यय है, किमिव ही, ही भी अव्यय है, किमिव ही मधुरा नाम मंडनम नाकृति नाम, अर्थात सुंदर वस्तु को, कौन सी सुंदर वस्तु, ध्यान से देखेंगे, किमिव ही मधुरा नाम मंडनम नाकृति नाम, कि यानी जो वस्तु यथार्थ में सुंदर हो उसका क्या नहीं आभूषण बन जाता है। अर्थात सुंदर वस्तु के साथ जाने पर सामान्य वस्तु भी सुंदर प्रतीत तो होने लगता है। यहां पर जो दो शब्द है इव और ही, हमें लग रहा है कि ही का प्रयोग जो है यहां पर यह पाद पूर्ति के लिए है। यद्यपि अर्थ जो इसका है, ही का अर्थ हम क्योंकि लेते हैं सामान्यतया, और इसका प्रयोग भी बहुधा है, लेकिन कालिदास जिस तरीके से प्रयोग करते हैं, अगर ही के बदले में कोई शब्द भी दूसरा ला लेते ले आते अभिव्यक्ति परक तो कोई दोष नहीं होता, लेकिन चूंकि ही एक चूंकि एक ही उनको लघु शब्द लाना था और उस लघु शब्द की पूर्ति के लिए ही जरूरी था, इसलिए यहां पर इन्होंने ही का प्रयोग किया है। और उससे पहले समानता दिखाने के लिए इव, जो किमिव में इव है, उस इव का प्रयोग किया है। एक पद्य, चार अव्यय, तीन रूप में हम प्रयोग में देख पा रहे हैं। दो है अपि अपि प्रथम दो पंक्ति में, और दो है आखिरी में इव और ही। तो जो ये अव्यय है, इस इन अव्ययों से आपका परिचय करना, करवाना उतना ही आवश्यक है जितना कि हमने संज्ञा, विशेषण, सर्वनाम, शब्दरूप, धातुरूप आदि का प्रयोग दिखाया। और अव्ययों का प्रयोग अगर आप अपने पास रख लेते हैं तो Sanskrit में शब्दों का एक अपूरणीय, जिसको कह सकते हैं, एक मैंने अपूरणीय नहीं कहे, मेरे ख्याल से यह शब्द गलत होगा, एक ये बहुत बड़ी संपत्ति आपके सामने ये बन जाएगी, क्योंकि ये अव्यय के रूप नहीं चलते। और आपको बार बार हमने कहा है कि Sanskrit में जो लोग घबराते हैं वे रूपों से घबराते हैं कि भाई इसके रूप कैसे चलाएंगे।
तो इनमें रूप नहीं चलते, इसलिए अव्यय सरल है। आपने उच्चैः नीचैः ऊंचा नीचा प्रयोग किया होगा, ये शब्द प्रयोग में आते हैं। कई ऐसे हैं, कथम है, ये भी जो है आपको अव्यय है, कई प्रश्नवाचक अव्यय हैं, कई निश्चयात्मक अव्यय है। लेकिन हमने शुरू में जो एक टेबल आपके सामने रखा, वो टेबल सार्थक और निरर्थक की, तो इसकी व्याख्या भी हम आने वाली जो हमारी श्रृंखला होगी उन श्रृंखलाओं में इन व्याख्याओं को प्रस्तुत करेंगे अव्यय के विषय में। इसके साथ जो एक और नई चीज मैं आप लोगों के सामने चर्चा में लाना चाहता हूं वो है कारक। हमने विभक्ति जानी, लेकिन हमने कारक के प्रयोग नहीं जाने। और कारक का प्रयोग ऐसा है कि इसके प्रयोग के बिना वाक्य शुद्ध हो ही नहीं सकता। इंग्लिश में आप लोग एक सामान्य प्रयोग देखते होंगे जो हमें स्कूलों में सिखाया जाता रहा है, कॉमन एरर्स की, कि हम जान, हमें मालूम रहता है लेकिन फिर भी हमसे वो गलतियां हो जाती है। तो ये कॉमन एरर्स सारी भाषाओं में होती है। जो सामान्य अशुद्धियां हैं, सामान्य गलतियां हैं, वे सारी भाषाओं में होती है। Sanskrit भाषा भी इससे अछूती नहीं है। Sanskrit भाषा में गलतियां नहीं हैं, लेकिन Sanskrit भाषा के जो प्रयोग करने वाले होते हैं वे तो गलतियां करेंगे ही। तो ऐसी गलतियों को दूर करने के लिए हम कारक विभक्तियों का भी प्रयोग आपके सामने दिखाएंगे, और वो विभक्ति हमारी होगी द्वितीया से लेकर के सप्तमी तक। उसमें कई ऐसे प्रयोग हैं। एक तो सामान्य देखिए कारक विभक्ति का अंतर कि जब हम से और से की बात करते हैं, पेड़ से पत्ते गिरते हैं और गाड़ी से जाता है, ये दो देखिए कितना एक ही से का प्रयोग दो अलग-अलग अर्थों में हो रहा है। जब हम कलम से लिखते हैं, गाड़ी से जाते हैं, तो उनमें क्या होता है कि साहचर्य संबंध रहता है, एक नैकट्य बोध होता है हमारे सामने, हम हमें निकटता की अनुभूति होती है, संयोग संबंध होता है कलम का या कार का। तो वहां जो प्रयोग होगा उसके लिए हम कौन सी विभक्ति लाएंगे। साथ ही दूसरा प्रयोग है पेड़ से पत्ते गिरते हैं, स्कूल से घर गया, से यहां पर भी है, लेकिन इसकी जो अभिव्यक्ति है यह भिन्न हो जाती है, क्योंकि एक स्थान से दूसरे स्थान एक सेपरेशन हो रहा है, एक पार्थक्य बोध हो रहा है कि दो वस्तु अलग-अलग हो रहे हैं। पेड़ से पत्तों का अलग होना, स्कूल से छात्रों का अलग होना। तो क्या दोनों से का प्रयोग एक ही समान होगा? ऐसा तो है नहीं, क्योंकि अभिव्यक्ति भिन्न है। तो वो क्या प्रयोग है, हम उसको जानने की कोशिश करेंगे। हम कभी किसी को कोई वस्तु देते हैं, वस्तु दो रूपों में दी जाती है। एक तो दी जाती है कि हम लौटा लेंगे, और एक दी जाती है कि हम कभी लौटाएंगे नहीं। कभी सोचा इस विषय पे? इसके लिए भी हमारे यहाँ प्रयोग है, हम उसको भी प्रयोग में लाते हैं। आपने वाक्य में प्रयोग किया होगा कि वह गाय को दूहता है। आप जरा ध्यान से सुने, अगर हिंदी की ही दृष्टि से समझनी हो तो इस वाक्य को भी देखें कि वह गाय को दूहता है, गाय को दूध को दूहता है।
गाय में भी को है और दूध में भी को साइलेंट है, छिपा हुआ है, दोनों जो है कर्म है। तो क्या दोनों के लिए एक ही विभक्ति प्रयोग में है? किस प्रकार हम प्रयोग करेंगे? राम ने रावण को बाण से मारा, यानी राम के द्वारा रावण बाण से मारा गया। अगर आप वाक्य को सिंप्लीफाई करेंगे तो यह अर्थ होगा। और राम के द्वारा और बाण के द्वारा, दोनों में द्वारा शब्द छिपा हुआ है अगर हिंदी की दृष्टि से देखें तो। क्या ऐसी जो सांकेतिक अभिव्यक्तियां हैं, जिन अभिव्यक्तियों को लोक व्यवहार में हम अलग नहीं कर पाते, बोलते चले जाते हैं और उनके अंतर को नहीं जानते, हम इन विषयों की भी चर्चा कारक की विभक्तियों में पढ़ेंगे पढ़ेंगे। और ध्यान रखना है कि जिस प्रकार इंग्लिश में सुंदर इंग्लिश को जानने के लिए, लिखने के लिए प्रीपोजिशंस के यूज किए जाते हैं, उसी प्रकार Sanskrit में कारक की विभक्तियों का प्रयोग है। ये मेरा मानना है, ये पाणिनि नहीं लिखते, कोई वैयाकरण नहीं लिखते, ये मेरा अपना आपसे निवेदन है कि कारक की विभक्ति के प्रयोग को अगर आप जान लेते हैं तो वह प्रयोग इंग्लिश में प्रीपोजिशंस के प्रयोग को जानना होता है। क्योंकि आप जानते हैं कि इंग्लिश में भी अगर प्रीपोजिशन से एक ही कॉल है, कॉल ऑन कर देते हैं तो कुछ और अर्थ हो जाता है, और कोई दूसरा अगर हम उसमें लगा देते हैं, कॉल ऑफ कर देते हैं तो कोई दूसरा अर्थ हो जाता है। इसी प्रकार Sanskrit में भी अगर हम एक विभक्ति के बदले में कोई दूसरी विभक्ति प्रयोग में ले आते हैं तो उन अर्थों में भी भेद उत्पन्न होता है। मैं समझता हूं कि मेरी जो ये चर्चा है आपके लिए सदा उपयोगी हो रही होगी, लेकिन ये चर्चा तभी उपयोगी होगी जब हम लोग समझ पाएं कि आप इस चर्चा को समझ पा रहे हैं। और हम कैसे समझेंगे कि आप हमारी चर्चा को समझ रहे हैं, तो इसके लिए आवश्यक है कि आप अपनी प्रतिक्रिया अवश्य भेजें। जैसा कि मैंने शुरू में ही कहा था आपसे कि अगर नाम के साथ देंगे तो हमें और प्रसन्नता होगी, क्योंकि आपके नाम के उच्चारण में हमें और अधिक ऊर्जा मिलेगी कि अगर मित्रों के नाम को लेकर के हम यहाँ चर्चा करें तो वो अच्छा है। लेकिन ये सुखद यह है कि आपकी प्रतिक्रिया आ रही है। पहले एक थी, फिर दो बनी, चार बन रही है, दस बनेगी और कल सौ प्रतिक्रिया भी होगी। तो ऐसा ना हो कि हमें अपनी श्रृंखला शुरू करनी पड़े केवल प्रतिक्रियाओं के प्रत्युत्तर में। तो मैं समझता हूं कि आपकी मेरी जो आज की ये आपसे चर्चा है मैं यहीं खत्म करता हूं। फिर आगामी चर्चा में नए विषय के साथ आपके सामने उपस्थित होऊंगा। आपको बहुत बहुत धन्यवाद हमारा साथ देने के लिए।
जी Dr. Pankaj Mishra, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। और जैसा कि आपने कहा कि हो सकता है कि जब आपकी प्रतिक्रियाएं इतनी सारी हमारे पास इकट्ठी हो जाएंगी तो शायद हम एकल रूप में यानी कि एक इंडिपेंडेंट लेक्चर्स जो हैं आपकी प्रतिक्रियाओं से संबंधित ही आयोजित करेंगे। ये हमारे लिए सौभाग्य होगा अगर हम इस कार्य में सफल हो जाते हैं और हमें ये महसूस होगा कि हम Sanskrit भाषा के प्रचार प्रसार में पूरी पूरी सी भूमिका निभा रहे हैं और यही कोशिश कर रहे हैं कि किस तरीके से Sanskrit भाषा का ग्लोबलाइजेशन कर दें, इसका भूमंडलीकरण कर दें। ये हमारा प्रयास है और इस प्रयास में बस आपको हमारे साथ जुड़ना है, आपको निरंतर हमें लिखना है, जैसा कि Dr. Pankaj Mishra ने कहा। तो इसके लिए या तो फिर आप Dr. Pankaj Mishra से सीधे संपर्क कर सकते हैं या फिर आप हमारी ऑफिशियल आईडी info.cec@nic.in पर भी अपनी प्रतिक्रियाएं, अपने सुझाव और अपने प्रश्न भेज सकते हैं। डॉक्टर मिश्र, यही जानना चाहूँगी आपसे, जैसे कि आज का इस सेशन वाइंड अप हो चुका है, अगले सेशन में, अगले लेक्चर में हम किस विषय पर बात करने वाले हैं Sanskrit भाषा पर?
हाँ, जैसा अभी हमने चर्चा की अपने मित्रों से कि जो ये अव्यय और कारक, ये दो बहुत ही महत्वपूर्ण है। हालांकि कारक हमें पहले ही चर्चा में लाना चाहिए था, लेकिन स्वाभाविक है कि जब हमें ऊंची सीढ़ी पे या छत पे जाना होगा तो नीची सीढ़ी पे ही पहले कदम रखना होगा।
जी। बिल्कुल।
तो मैंने उस दृष्टि से जो धीरे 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 ट्यून किया है अपने मित्रों को, और अब हम जब कारक पढ़ाएंगे तो पीछे की पढ़ी गई बातों से उनको सहायता मिलेगी उसे समझने में। तो इसलिए हम अव्यय और कारक अपनी आगामी श्रृंखलाओं में अपने मित्रों के सामने लेकर के आएंगे।
जी डॉक्टर मिश्र, ये भी जानना चाहूँगी, क्या हम आगे चलकर अपने स्टूडेंट्स के लिए कुछ एक्सरसाइजेज भी दे सकते हैं जिससे कि वो अपनी उन एक्सरसाइजेज के माध्यम से भी हमें संपर्क कर सकते हैं?
श्योर गीतिका जी, अगर मैं आप मुझे हमें अवसर दें तो मैं अगली श्रृंखला से ही एक एक एक्सरसाइज लेके आता रहूं और अपने मित्रों के सामने वो एक्सरसाइज रखूं और उसे वो पढ़ करके, उसे समझ करके उसके उत्तर को भी हमारे पास भेज सकते हैं और मैं उन उत्तरों का भी समाधान आने वाली आगे की श्रृंखलाओं में मैं देता रहूंगा।
जी। जी जी, अपना कीमती समय आप हमें बार बार दे रहे हैं इन लेक्चर्स के माध्यम से। साथ ही साथ आपने इस बात पर भी हामी भर दी है कि अगर स्टूडेंट्स एक्सरसाइजेस पर भी अपनी प्रतिक्रिया भेजें, यानी कि उनके सही जवाब लिखकर हमें भेजने की कोशिश करेंगे, तो उनको भी क्रॉस चेक किया जाएगा और उसका भी आपको परिणाम दिया जाएगा इन लेक्चर्स के माध्यम से। और मित्रों, यही चाहेंगे कि आप निरंतर हमें इन लाइव एडुसेट लेक्चर्स के माध्यम से देखते रहें। अगर आप इस लेक्चर को देखना चाहते हैं, अगर आप किसी कारणवश नहीं देख पाए हैं इस लाइव लेक्चर को, तो हम जल्द इस लेक्चर को आपके लिए यूट्यूब पर अपलोड करने वाले हैं और आप जितनी बार चाहें इस लेक्चर को देख सकते हैं, समझ सकते हैं। जो जो बातें Dr. Pankaj Mishra ने इस लेक्चर के माध्यम से आप तक पहुंचाने की कोशिश की है, उनको आप देखकर भी अपने सुझाव या फिर अपने प्रश्न हमें लिखकर भेज सकते हैं। तो आज की इस सभा से, यानी कि आज के इस लेक्चर से हम आपसे अब इजाज़त लेते हैं। आपसे जल्द मुलाकात होगी और जैसा कि Dr. Pankaj Mishra ने कहा कि आगे बहुत कुछ है आपके लिए, तो आइए इस कोशिश में हम सब अपना साथ निभाएं और प्रयास करें और Sanskrit भाषा को आगे बढ़ाएं। तो Dr. Pankaj Mishra, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you, thank you Geetika ji.